तो फ्रेंड्स यह जो है यह नेक और फीमर है जैसे मैं ड्राव कर रहा हूं ठीक है यह उपर का नेक का पॉर्शन यह जो एरिया है सारा यह यह वैस्कुलर एरिया डेड है इसलिए इसे शेप भी चेंज है और इस एरिया के अंदर बिल्कुल भी बलड सब्लाई नहीं जिसस हमारा बॉड़ी का वेट आता है तो अगर वेट बेरिंग एरिया में बोन डेड हो गई फीमर के हैट की तो पेशन को बहुत दर्द और लंगड़ा बनो जाता है चलने में तो आज जब हम करेंगे इसको इस एरिया को इसको निकाल देंगे और इसके अंदर स्टेम और यहाँ पर सेरैमिक का हेड और यहाँ पर अंसेमेंटेट का पा जाएगा तो यह दोनों लेग्स भी इकोल हो जाएगी और पेशन का पेशन का पेशन भी चले जाएगा